हेलो एवरीवन, मैं सुमन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study by Suman पे। तो जो मैराथन आप था आपका था BPSC TRE, ठीक है, BPSC TRE 3 का मैं मैराथन ली थी और कल की डेट में मैं आपको करवाई थी भूगोल में, ठीक है ना, भूगोल में, जिसमें भूगोल और पर्यावरण पे, भूगोल और पर्यावरण पे वर्ल्ड भूगोल और आपका जो है भारत का भूगोल और बिहार का भूगोल और प्लस आपका पर्यावरण का मैंने सारा का सारा आपको करवा दिया था। मुश्किल से आपका जो समय लगा था तो ये आपका एक घंटा छत्तीस मिनट में हमने दो सौ पचास, ठीक है ना, 250 तक आपके क्वेश्चन करवा दिए थे और आपका एक्सप्लेनेशन भी करवा दिया था मैंने। तो ये आपका कंप्लीट हो गया। उसके पहले मैंने हिस्ट्री की करवा दी थी, तो हिस्ट्री में प्राचीन हिस्ट्री, मध्य भारत की हिस्ट्री और आधुनिक भारत की हिस्ट्री, जिसमें भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन भी था। तो इन सारी चीज़ों पे आपकी जो है मैराथन ले ली है, अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देख सकते हैं, ठीक है ना। आज का जो मैराथन है इसमें आप देखेंगे, मैं बता दूं सबसे पहले तो सबसे पहले हम इसमें बात करें पॉलिटी होगा, ठीक है ना, पॉलिटी और आज जो है आपका साइंस, ये दोनों मैं साथ में लूँगी। तो सबसे पहले हम पॉलिटी को करेंगे। पॉलिटी में आपके 50 क्वेश्चन हैं, उसके बाद साइंस के एक सौ पैंसठ क्वेश्चन हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों हम इन्हीं जो है इसी मैराथन में कंप्लीट करेंगे। तो शुरुआत करते हैं आज के मैराथन की क्लास को। देखिए बात करें यहाँ पे <clears throat> पहला क्वेश्चन है आपका सामने, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान का अध्यक्ष कौन था? ठीक है, भारतीय संविधान का अध्यक्ष पूछा है तो ये कौन था? Doctor Rajendra Prasad, Jawaharlal Nehru, M N Jinnah या फिर लाल बहादुर शास्त्री। ये कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अच्छा, यहाँ पे <clears throat> जो है अगर सच्चिदानंद सिन्हा होते, अगर इसमें लिखा होता, ठीक है ना, सच्चिदानंद सिन्हा, तो इसमें आपका स्थायी जरूर लिखा होता, ठीक है ना, स्थायी अध्यक्ष। तो इसमें स्थायी और अस्थायी पूछ पूछता तो आपका फिर आंसर आपको थोड़ा सोचना पड़ता, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में दिया नहीं है सच्चिदानंद सिन्हा और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रसाद सिर्फ दिया हुआ है, जिसमें पूछा है कि भारत भारतीय संविधान का अध्यक्ष कौन था, तो ये डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो जाएंगे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान लागू कब हुआ था? तो ये लागू हुआ था आपका 26 जनवरी 1950 को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारतीय के भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो भारत के संविधान का निर्माता ये बी आर अंबेडकर जी को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान बनाने में संविधान सभा को संविधान सभा ने कितना समय लिया? तो ये दो साल ग्यारह माह अट्ठारह दिन लगा था संविधान को बनाने में, ठीक है ना? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। अगला क्वेश्चन है, हम भारत के लोग we the people of India, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है? तो ये आ, या फिर कहाँ किया गया है इसका प्रयोग, ठीक है ना? नीति नीति निर्देशक तत्व में, मौलिक अधिकार में, नागरिकता में या भारतीय संविधान प्रस्तावना में। तो ये संविधान की प्रस्तावना में बात किया गया है, हम भारत के लोग भारत के सब लिए, ठीक है ना? ये बातें किसमें की गई हैं? इस शब्द का प्रयोग प्रस्तावना में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हमारे संविधान में मूल अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? तो ये यूएसए से लिया गया, ठीक है ना? कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है हमारे संविधान का मूल अधिकार, ठीक है ना? अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? समवर्ती सूची संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, जर्मनी या फिर ऑस्ट्रेलिया। ये आपका लिया गया है कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। समवर्ती सूची कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। और इसके अलावा अगर बात करें संघ सूची हो गया, राज्य सूची हो गया, तो वो आपका यूएसए से लिया गया, ठीक है ना? तो इसका जो सेवन का आंसर हो जाएगा ये जो है फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? ठीक है, नागरिकता के प्रावधान पूछा है, नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए थे? ये हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान लागू हुआ था उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है किस वजह से? जन्म के द्वारा की जा सकती है, देसीकरण के द्वारा, भू किसी भूभाग के सम्मिलन सम्मिलन द्वारा या भारतीय बैंक में जन धन जमा करके। तो जन्म से तो होता है, देसीकरण से भी होता है। और बात करें यहाँ पे भूभाग जो है होता है उसको भी, उसके द्वारा भी आप भारत की नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें बैंक में धन जमा करके आप भारत की नागरिकता नहीं ले सकते, ठीक है ना? तो ये फोर्थ नंबर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद बत्तीस निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? शोषण के विरुद्ध धर्म का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये किससे संबंधित है? तो संवैधानिक उपचारों का जो है अधिकार। आर्टिकल थर्टी टू में कहा गया है कि आप जो है अपना जो शिकायत है वो जाके सुप्रीम कोर्ट में जाके अपना दर्ज कर सकते हैं और 226 के तहत ये हाई कोर्ट के लिए, ठीक है ना।
ये हाई कोर्ट के लिए है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार बन गया है, कब आ, किस डेट पे बना था? तो ये एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। शिक्षा जो है अधिकार है, ये मौलिक अधिकार बनाया गया शिक्षा को एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निजता का अधिकार किसके अधीन आता है? निजता का अधिकार, ठीक है, अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 21 या अनुच्छेद 18। निजता का जो अधिकार है आर्टिकल 21 में आता है, जो है आपका इसमें बोलता है जीवन जीने का अधिकार, ठीक है ना, प्राण एवं दैहिक का अधिकार, ये आपका 21 में है और यही इसी में आपके निजता की बात होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा इसमें आपकी बात करें तो प्रेस स्वतंत्रता और आर्टिकल 20 में आपका आ जाता है। बात करें 18 में तो इसमें आपका आ जाता है जो आप उपाधियाँ लेते हैं उसका अंत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है, ठीक है ना, न्यायालय में कौन प्रवर्तनीय है, ठीक है, तो न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक सिद्धांत, प्रस्तावना, मूल कर्तव्य या मूल अधिकार, कौन सा परिवर्तनीय है? तो ये आपका हो जाएगा कौन? मूल अधिकार, ठीक है, मूल अधिकार परिवर्तनीय है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारत नागरिक भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है? तो ये इक्यावन क में, ठीक है ना, इक्यावन क और भाग चार, ठीक है, भाग चार, भाग चार में ये बात की गई है, भाग चार, भाग चार के क में ये बात की गई है, इक्यावन क में मूल अधिकार की कर्तव्य की बात। अब मूल कर्तव्य लिया कहाँ से गया है? तो ये रूस से लिया गया है, ठीक है ना, ये लिया गया है रूस से। और मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? तो यूएसए से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित का बात बता रहा है कौन है? तो इसमें अगर बात करें फिफ्टीन का, ये हो जाएगा वन इक्यावन, ठीक है ना, इक्यावन में बोला गया है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा, ठीक है। और उसके बाद अगर बात करें अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन है, अच्छा थर्टी नाइन ए में आपका बताया गया है निःशुल्क कानूनी सहायता, ठीक है, निःशुल्क कानूनी, निःशुल्क कानूनी सहायता के बारे में, कानूनी कानूनी सहायता, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देश, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ये ऑस्ट्रेलिया, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है राज्य का नीति निर्देशक तत्व। अगला क्वेश्चन है, अच्छा यहाँ पे ऑप्शन में दे रहा है आयरिश, ठीक है ना, तो ये आयरिश देख लेंगे, नहीं हो तो आप ऑस्ट्रेलिया कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार निम्नलिखित में से किसके पास होता है? प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, नौकरशाही या मंत्री परिषद के। तो ये किसके हाथ में होता है? मंत्री परिषद के हाथ में होता है। भारतीय गणराज्य में वास्तविक कार्यकारी प्राधिकार मंत्री परिषद के हाथ में होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवाद के मामले निम्नलिखित में से किसके पास भेजा जाता है? अगर राष्ट्रपति के चुनाव के मामले में विवाद होता है तो निर्वाचन आयोग, संसद या फिर भारत का उच्च न्यायालय या फिर मंत्रिमंडल, कहाँ पर भेजा जाता है? तो ये भारत के उच्च न्यायालय में भेजा जाता है, यानी सुप्रीम कोर्ट में भेजा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का उपराष्ट्रपति होता है लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष, ठीक है ना। तो भारत का जो उपराष्ट्रपति होता है राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है। आपसे पूछा जाएगा कि जो उपराष्ट्रपति है, उपराष्ट्रपति को किस पद के लिए वेतन मिलता है? तो ये मिलता है उसको राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष के लिए मिलता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना होता है? तो भारत के प्रधानमंत्री का कार्यकाल लोकसभा के कार्यकाल के साथ, राष्ट्रपति के कार्यकाल के साथ, जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन हो तब तक, ठीक है ना। जब तक उसे लोकसभा के बहुमत का समर्थन प्राप्त होता है तब तक उसका होता है कार्यकाल। अगला क्वेश्चन है, भारत की किस संवैधानिक अधिनियम में मतदान करने की आयु घटाकर 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई थी, ठीक है ना। किस संवैधानिक संशोधन में? तो ये आपका इकसठवां संविधान संशोधन के तहत, इकसठवां संविधान संशोधन के तहत 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दिया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भारत में वित्त आयोग की नियुक्ति कौन करता है? गवर्नर, भारतीय रिजर्व बैंक या भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक या भारत के राष्ट्रपति, केंद्रीय वित्त मंत्रालय। तो भारत का राष्ट्रपति जो होता है ये क्या करता है? वित्त आयोग की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई दिल्ली में गणतंत्र दिवस पर भव्य परेड की सलामी कौन लेता है? तो जो भव्य परेड होता है गणतंत्र दिवस पर नई दिल्ली में, ये राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल या फिर रक्षा मंत्री कौन करता है? ये करते हैं राष्ट्रपति, ठीक है ना।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद में शामिल होता है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, ठीक है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशी के लिए न्यूनतम जो है आयु कितनी होनी चाहिए? तो 25 वर्ष होनी चाहिए लोकसभा के लिए और 30 वर्ष होनी चाहिए राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए, राज्यसभा के लिए, ठीक है ना। और 21 वर्ष ये आपका जो है जो स्थानीय निकाय होते हैं, जैसे ग्रामीण की पंचायत हो गया, प्रधान हो गया, उनके लिए क्या होता है 21 यानी 21 वर्ष होता है और 18 वर्ष आपका मतदान करने के लिए होता है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा या फिर संसद के दोनों सदनों के सदस्यों के द्वारा क्या किया जाता है? लोकसभा लोकसभा के सदस्यों द्वारा। तो संसद के दोनों सदस्यों द्वारा नहीं होगा, बल्कि लोकसभा के सदस्यों द्वारा आपस में लोकसभा के अध्यक्ष की नियुक्ति यानी चुनाव किया जाता है। तो ये आपका हो जाएगा लोकसभा के सदस्यों द्वारा। अगला क्वेश्चन, भारत का सरकार का, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? विधि कानून सचिव, भारत का महान्यायाधीश, आपने सुना होगा, भारत का महान्यायवादी। इसका जो आर्टिकल है 76 है और ये भारत का पहला विधि अधिकारी है, ठीक है। ये किसी भी न्यायालय में जा सकता है भारत के, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा के स्पीकर कौन थे? जीवी मावलंकर प्रथम लोकसभा के क्या थे? स्पीकर थे, यानी अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है, यह निर्णय लेने का अधिकार किसको है कि बिल मुद्रा बिल है अथवा नहीं? तो धन आ, मतलब अब कहने का मतलब है कि ये कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, या निर्णय कौन लेता है? तो ये लोकसभा का अध्यक्ष लेता है, ठीक है, लोकसभा का अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, अच्छा संयुक्त मीटिंग कौन बुलाता है? तो ये राष्ट्रपति बुलाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रधानमंत्री लोकसभा द्वारा निर्वाचित किया जाता है, संसद द्वारा निर्वाचित किया जाता है या फिर राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो भारत का जो प्रधानमंत्री है वो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है। इसके अलावा राष्ट्रपति राज्यपाल की भी नियुक्ति करता है, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की भी करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे लोकसभा को स्थगित करने का अधिकार है? तो लोकसभा के को स्थगित करने का अधिकार किसको? लोकसभा के अध्यक्ष को, राज्यसभा के अध्यक्ष को, भारत के राष्ट्रपति या भारत के मुख्य न्यायाधीश को स्थगित करने का अधिकार किसके पास है? लोकसभा को। तो ये लोकसभा के अध्यक्ष को लोकसभा को स्थगित करने का अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य भारत कौन सा राज्य राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या भेजता है? उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश भेजता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संसद के सत्र दौरान शून्यकाल की अधिकतम अवधि कितना निर्धारित किया जाता है? तो ये एक घंटा है, ठीक है ना। शून्यकाल की जो अवधि होती है वो एक घंटे होती है। अगला क्वेश्चन है, किस सूची में शामिल विषयों पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों द्वारा कानून बनाया जाता है? राज्य सूची, समवर्ती सूची, केंद्र सूची। इसमें समवर्ती जो सूची होती है इसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कानून बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, धन विधेयक का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो ये 110 में है। वार्षिक बजट ये 112 में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस सदन के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्राप्त यानी अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ेगा? तो किस सदन के सदस्यों के द्वारा? लोकसभा के, ठीक है ना, लोकसभा के द्वारा द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पा, पास होने पर मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? तो भारत के महान्यायवादी को, भारत के उपराष्ट्रपति को, उपाध्यक्ष को, ठीक है ना। तो लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो उपाध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देता है। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अपने पद पर रहते हैं, तो अपने पद पर कब तक रहते हैं? उच्च न्यायालय की पूछा है, ठीक है ना, उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय नहीं। तो ये बासठ यानी पैंसठ आपका बासठ वर्ष हो जाएगा, ठीक है ना। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो ये पैंसठ वर्ष हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट की, और बासठ वर्ष हो जाएगा आपकी एचसी यानी हाई कोर्ट की हो जाएगी, ठीक है, हाई कोर्ट की हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पद की शपथ ये राष्ट्रपति के द्वारा, अच्छा ये राज्यपाल के द्वारा दिलाई जाती है उच्च न्यायालय की, और सुप्रीम कोर्ट की दिलाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा, प्रधानमंत्री के द्वारा, या फिर पार्लियामेंट के द्वारा, या सैन्य प्रमुख के द्वारा। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है किसके द्वारा? तो ये किया जा सकता है कैसे? पार्लियामेंट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा। तो मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, ठीक है, राज्यपाल के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के वास्तविक कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? मुख्यमंत्री, मंत्री परिषद या फिर राज्यपाल? तो ये मंत्री परिषद के द्वारा। अब केंद्र में, केंद्र में भी मंत्री परिषद के द्वारा ही किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में संवैधानिक विफलता होने पर किस धारा का प्रयोग होता है? तो जब संवैधानिक विफलता होती है तब तीन सौ साठ, तीन सौ छप्पन, तीन सौ पचास या चार सौ दस का प्रयोग करते हैं।
किस आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है? तो ये आपका तीन सौ छप्पन, ठीक है ना। जब राज्य में संवैधानिक विफलता होती है तो तीन सौ छप्पन का प्रयोग करते हैं। तीन सौ साठ अभी तक नहीं लगा है, ये वित्त कालीन का है। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय करों में राज्यों का हिस्सा निश्चित करने वाला प्राधिकरण कौन सा है? केंद्रीय करों में वित्त आयोग, वित्त मंत्री, योजना आयोग, निर्वाचन आयोग कौन करता है? तो ये आपका वित्त आयोग करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम भाषाई राज्य किसे बनाया गया? तो ये आंध्र प्रदेश को बनाया गया था प्रथम भाषाई राज्य। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारत में संघ राज्य संबंध से नहीं है? तो भारत में संघ राज्य संबंध से संबंधित कौन नहीं है? सहकारिया आयोग है, राजमन्नार समिति, इंद्रजीत गुप्ता समिति या फिर पुंछी आयोग, कौन नहीं है? तो इसमें आपका इंद्रजीत गुप्ता समिति ये संघ राज्य संबंध से संबंधित नहीं है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा इंद्रजीत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, अच्छा इसमें ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे कौन कौन राज्य और संघ और राज्य का है, तो ये आपका सरकारी आयोग, राजमन्नार और पुंछी आयोग, ठीक है, ये राज्य और संघ दोनों हैं। अगला क्वेश्चन है <clears throat> संघ लोक सेवा, ठीक है, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? तो ये आपका राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री कौन करता है? राष्ट्रपति करता है संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को, ठीक है ना, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को राष्ट्रपति नियुक्त करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक संसद किसे संसद को संबोधित करने का अधिकार है? संसद को संबोधित करने का अधिकार किसको है? भारत के महान्यायविद को, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त को या भारत के मुख्य निवास न्यायाधीश को या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार को, किसको है? तो ये आपका किसको है? ये है भारत के मुख्य न्यायविद को, ठीक है ना, संसद को संबोधित करने का अधिकार महान्यायविद को है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो ये तीन सौ चौबीस है, जो कि निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची, ठीक है, दसवीं अनुसूची किस विषय में से संबंधित है? तो ये दसवीं अनुसूची दल बदल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा अब ये हमारा पॉलिटी का जो पचास क्वेश्चन था ये ख़त्म होता है और अब आपको ये पीडीएफ टेलीग्राम से मिल जाएगा, टेलीग्राम से आप जुड़ जाइएगा, वहाँ से आप ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपका आंसर की हो जाएगा और आपका बाकी प्रैक्टिस है। अब हम शुरुआत करते हैं, ठीक है, अब हम शुरुआत करते हैं साइंस की।
अब आपका आ जाता है साइंस का, और साइंस में लगभग एक सौ पैंसठ क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसे हम फटाफट सुपर फास्ट करेंगे, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो शेयर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन है साइंस से पहला क्वेश्चन है, जलीय पौधे जिसका उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में किया जाता है वह कौन सा जलीय पौधा है? मखाना, सिंघाड़ा, कर्मी साग या जो है उपरोक्त में से सभी सभी। तो ये उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। और आप जानते हैं मखाना, ये मिथिला मखाना जीआई टैग मिला हुआ है बिहार के मिथिला मखाना को। सिंघाड़ा जानते हैं खाते हैं। और करमुआ या फिर कर्मी साग, गांव में आप इसे करमुआ साग कहते हैं, तो आपने सुना ही होगा। ये तीनों ही आपके खाद्य पदार्थ हैं जो कि जलीय पौधे होते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पौधा जिसका दो या दो से अधिक भाग मनुष्य खाता है? बैंगन, चना, फूल गोभी या टमाटर। दो या दो से अधिक भाग मनुष्य खाता है, ठीक है ना। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका एक मिनट, दो या दो से अधिक भाग इसमें चने में होता है, ठीक है ना, तो चना खाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस पौधे के बीज से तेल प्राप्त होता है? पालक, बथुआ, चना या फिर सोयाबीन। तो सोयाबीन के पौधे जो बीज होती है ना सोयाबीन का, उससे क्या प्राप्त होता है? तेल की प्राप्ति होती है। अगला क्वेश्चन है, बीजों के अंकुरित होने के बाद निकलने वाली सफ़ेद संरचना को क्या कहते हैं? जड़, अंकुर, तना या फिर पत्ती। तो जो सफ़ेद संरचना होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अंकुर कहते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, मधु प्राप्त होता है, मधु किससे प्राप्त होता है? शहद जिसे कहते हैं, मक्खी, मधु, अच्छा ये सॉरी मक्खी लगा दिया मैंने, मधुमक्खी हो जाएगा, ठीक है ना। मधुमक्खी से आपका प्राप्त होता है मधुमक्खी जो है आपका शहद। अगला क्वेश्चन है, खीर बनाने में कच्ची सामग्री का उपयोग जो है होता है, तो इसमें कच्ची सामग्री कौन है? चावल है, दूध है और आपका चीनी है, ये सभी हो जाएंगे खीर बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, रुक्षांश के मुख्य स्रोत हैं चावल, बेसन, ताजे फल की और सब्जियां, जल। रुक्षांश के मुख्य स्रोत क्या है? रुक्षांश के मुख्य स्रोत हैं ताजे फल और सब्जियां। अगला क्वेश्चन है, भोजन में मंड मंड परीक्षण के दौरान टिंचर आयोडीन के हल्के घोल की बू, कुछ बूंदें मिलाने पर खाद्य पदार्थ का रंग बदल जाता है, ठीक है ना। तो मंड परीक्षण के दौरान टिंचर आयोडीन के हल्के घोल की कुछ बूंद मिलाने पर खाद्य पदार्थ का जो रंग होता है वो बदल हो जाता है, बदल जाता है। वो किस रंग में हो जाता है ये पूछ रहा है सिंपल। नीला, काला, नीला और काला दोनों ही या कोई नहीं। तो इसमें अगर बात करें तो ये आपका हो जाएगा क्या, नीला और काला दोनों ही। अगला क्वेश्चन है, धागे से वस्त्र बनाने की विधि को क्या कहते हैं? बुनाई, बधाई। तो ये बुनाई हो जाता है, ठीक है ना। धागे से क्या होता है? बुनाई हो जाता है।
बुनाई और आपका बंधाई, ठीक है, तो थर्ड नंबर आपका सही हो जाएगा, बुनाई और बंधाई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, घींगा रोग किसकी कमी से होता है? तो ये आपका आयोडीन की कमी से घींगा रोग होता है, ठीक है ना। कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं और विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, आलू में उपस्थित होता है मंड, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण। तो आलू में खनिज लवण जो है आपका उपस्थित होता है, ठीक है, खनिज, अच्छा मंड, आलू में भी मंड ही होता है, ठीक है ना, तो आलू में मंड होता है उपस्थित। अगला क्वेश्चन है, रेशे से धागा बनाने की प्रक्रिया कहलाती है कताई, बुनाई, धुनाई या फिर रंगाई। तो रेशे से जो धागा बनाने की प्रक्रिया है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं आप कताई। अगला क्वेश्चन है, मानव निर्मित तंतु है पॉलिस्टर, नायलॉन, एकलीन, एकलीक या उपरोक्त में से कब कोई नहीं। तो मानव के द्वारा निर्मित जो तंतु है वो कौन सा है? इनमें से सभी हैं, पॉलिस्टर भी है, नायलॉन भी है, एक्रिलिक भी है। अगला क्वेश्चन है, निम्न निम्न पद निम्न में कोयल कोमल पदार्थ हैं। तो कोमल पदार्थ इसमें से कौन है? साबुन, तांबा, सोना, लोहा। कोमल पदार्थ पूछा है कौन सा है इनमें से, तो ये साबुन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, पदार्थों को अलग करने की क्रिया कहलाती है वाष्पीकरण, चुन चुनना या छानना, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये सभी हो जाएगा। पदार्थों को अलग करना, ये वाष्पीकरण भी हो जाता है, चुनना भी हो जाता है और छानना भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ सामान्य रूप से पदार्थों की तीनों अवस्था में पाए जाते हैं? तो तीनों अवस्था में पाई जाती हैं नौसादर, ठीक है ना। नौसादर क्या है? ये तीनों अवस्था में पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, अच्छा सॉरी सॉरी, तीनों अवस्था में जल पाया जाता है, ठोस भी पाया जाता है और अगर आप इसे गला देते हैं तो द्रव में हो जाता है, फिर इसको अगर उबाल देते हैं तो भाप में भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, वैसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुएं अस्पष्ट रूप से धुंधली दिखाई देती हैं कहलाती है पारदर्शी, अपारदर्शी, पारभासी। तो यह क्या हो जाता है? धुंधली दिखाई देती हैं, अपारदर्शी हो जाता है। सेवनटीन का हो जाएगा थर्ड आपका पारा पारभासी हो जाएगा, ठीक है ना, पारभासी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न पदार्थ में चमक नहीं होती है, किसमें किसमें चमक नहीं होती है? लोहा, तांबा, सोना, लकड़ी, किसमें चमक नहीं होती है? तो ये आपका हो जाएगा लकड़ी में, ठीक है, लकड़ी में चमक नहीं होती है। अगला क्वेश्चन है, वे पदार्थ जो पानी के या अन्य तरल पदार्थों में घुल जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? घुलनशील, अघुलनशील, पारस या अपारदर्शी। तो ये घुलनशील हो जाते हैं, ठीक है ना, क्या होता है? घुलनशील हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन सा पदार्थ ठोस अवस्था ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाता है? तो कपूर है जो ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाता है। अगला क्वेश्चन है, जल में अघुलनशील और जल से भारी कणों के बर्तन की पेंदी में जम जाने की क्रिया कहलाती है। पृथक्करण, निथार, निथारना, निथाराना, निथराना या इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? अघुलनशील और जल से भारी कणों के बर्तन की पेंदी में जम जाने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसमें क्रिया को क्या कहते हैं? थिराना। अगला क्वेश्चन है, आम क्या है? शाक, झाड़ी, वृक्ष, इनमें से कोई नहीं। तो आम क्या है आपका? आम क्या है? ट्वेंटी टू, आम एक वृक्ष है। अगला क्वेश्चन है, फूल का मादा क्या भाग, फूल का मादा भाग पुंकेसर, स्त्री केसर, अंखुड़ी या पंखुड़ी? तो ये स्त्री केसर हो जाता है फूल का मादा भाग, ठीक है। क्या हो जाएगा? स्त्री केसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पूर्ण फूल के कितने भाग होते हैं? पूर्ण फूल के कितने भाग होते हैं? दो या तीन, दो, तीन, चार या पाँच। पूर्ण फूल के कितने भाग होते हैं? तो ये आपका होता है कितना? चार होता है, ठीक है, चार होता है। अगला क्वेश्चन, जकड़ा जड़, जकड़ा जड़ का दूसरा नाम क्या है? मूसला जड़, रेशेदार जड़, साग या झाड़। तो जकड़ा जड़ का दूसरा नाम है रेशेदार जड़, ठीक है, रेशेदार जड़। अगला अगला क्वेश्चन है, जल की बूंदें पत्तियों पर, ठीक है, जल की बूंदें पत्तियों से जलवाष्प के रूप में निकलती हैं, इस क्रिया को कहते हैं वाष्पोत्सर्जन, ठीक है ना, इस क्रिया को क्या कहते हैं? वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल का नर भाग, ठीक है, फूल का नर भाग को पुंकेसर कहते हैं और स्त्री भाग को स्त्री केसर कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक ऐसा फूल जिसमें पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों उपस्थित होते हैं, एक लिंगी, द्विलिंगी, अलिंगी, उपरोक्त में से एक से अधिक। तो उपरोक्त में से क्या हो जाएगा आपका? द्विलिंगी हो जाएगा, जिसमें पुंकेसर और स्त्री केसर दोनों उपस्थित होते हैं द्विलिंगी में। अगला क्वेश्चन है, पत्तियां जल का उपयोग क्या बनाने के लिए करती हैं? तो पत्तियां जल का उपयोग भोजन बनाने के लिए करती हैं, ठीक है ना। ट्वेंटी नाइन का आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका थर्ड, ऑक्सीजन बनाने के लिए, ठीक है ना। पत्तियां जो जल है वो ऑक्सीजन बनाने के लिए प्रयोग जो है करती हैं। <clears throat> अच्छा सॉरी, मैंने पहले ही सही लगाया था भोजन बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, क्वाशियोरकर, क्वाशियोरकर नामक रोग किसकी कमी से होता है? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन। तो क्वाशियोरकर जो बीमारी है ये आपका किसकी कमी से होता है? हाँ, तो ये होता है आपका प्रोटीन की कमी से। अगला क्वेश्चन है, जो जंतु पौधे तथा जंतु दोनों को खाते हैं वो क्या होते हैं? सर्वाहारी हो जाते हैं, ठीक है ना। क्या होते हैं? सर्वाहारी हो जाते हैं। जो जंतु को भी खाते हैं और पौधों को भी खाते हैं उन्हें हम सर्वाहारी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, टीकाकरण की शुरुआत किसके द्वारा की जाती है? तो टीकाकरण की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? लुइस सी एडवर्ड जेनर के द्वारा, सी एडवर्ड जेनर के द्वारा टीकाकरण की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जल के अलावा भी घोला हो, घोलक हो सकता है? नारियल तेल, जैतून का तेल, केरोसिन तेल, सरसों का तेल। तो ये केरोसिन तेल जो है ये आपका थर्टी थ्री का हो जाएगा, घोलक हो सकता है पदार्थ जल के अलावा। अगला क्वेश्चन है, वह घोल जिसके, वह घोल जिसमें घुले पदार्थ की ओर मात्रा घुलाने की क्षमता नहीं होती है क्या कहलाता है? संतृप्त घोल, असंतृप्त घोल, हल्का घोल, उपरोक्त में से कोई नहीं, या उपरोक्त में से एक से अधिक, उपरोक्त में से सभी। वह घोल जिसमें घुल्य पदार्थ की ओर मात्रा घुलाने की क्षमता नहीं होती है, आपका क्या हो जाएगा? चौंतीस का आंसर असंतृप्त घोल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे सफ़ेद सोना के नाम से जाना जाता है? ये कपास को सफ़ेद सोना कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, हरा सोना ये बांस को कहते हैं, हरा सोना। थर्टी फाइव का थ्री हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धारा रेखीय शरीर होती है, धारा रेखीय शरीर किसका होता है? घोड़े का, भालू का, मछली का, मेंढक का। धारा, धारा रेखीय शरीर किसका होता है? मछली का होता है, ठीक है ना। धारा रेखीय शरीर किसका होता है? मछली का। डॉल्फिन किस अंग से श्वास लेती है? तो डॉल्फिन नासा द्वार, गिल या फिर त्वचा, कोई नहीं। तो डॉल्फिन किससे श्वास लेती है? डॉल्फिन लेती है आपका नासा द्वार से। अगला क्वेश्चन है, अजैव घटक जो जीवों के लिए आवश्यक है, अजैव घटक जो जीवों के लिए आवश्यक है, वायु, जल, प्रकाश, उपयुक्त में से सभी, ठीक है ना, उपयुक्त में से सभी हो जाएंगे जो जीवों के लिए आवश्यक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, उच्च निम्न परिवेश में पाया जाने वाला जंतु कौन सा है? उच्च निम्न में, ठीक है ना। ऊंट, अच्छा ऊंट लिखा है, ऊंट निम्न में से किसमें पाया जाता है? मरुस्थलीय भाग में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, घास स्थल अथवा वनों का शक्तिशाली जंतु कौन सा है? घास स्थल और वनों का, ठीक है, सबसे शक्तिशाली जंतु कौन है? ये शेर होता है, ठीक है ना। कौन होता है? शेर होता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, हमें श्वास लेने में कठिनाई होती है मैदानी क्षेत्र में, जलीय क्षेत्र में, पर्वतीय क्षेत्र में, रेगिस्तानी। तो हमें सांस लेने में कमी जो है कठिनाई कहाँ पर होती है? तो ये होती है पर्वतीय क्षेत्र में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जलीय आवास स्थल होता है, जलीय आवास स्थल दलदल, समुद्र, पानी, पानी का झील, समुद्र, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये उपरोक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, बयालीस का फोर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एसआई पद्धति में लंबाई का मात्रक होता है, लंबाई का मात्रक मिलीमीटर, सेंटीमीटर, मिटी, मीटर या किलोमीटर में। तो जो लंबाई का मात्रक है वो किसमें होता है? आपका फोर्टी थ्री का हो जाएगा, किसमें? मीटर में हो जाएगा, ठीक है ना, मीटर में हो जाएगा लंबाई का मात्रक एसआई में। अगला क्वेश्चन है, आवृत्ति गति का उदाहरण है। आवृत्ति गति का उदाहरण क्या है? झूला झूलते बच्चे की गति, लोलक की गति, बजने वाले तबलों के पृष्ठ की गति, उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से एक से अच्छा, ये आपका बात कर रहा है झूला झूलते बच्चे की गति। अगला है, एक मीटर में कित क्या एक मीटर होता है, एक मीटर कितने बराबर होता है? तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर होता है। एक मीटर बराबर कितना होता है? सौ सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं? एक किलोमीटर में तो ये होता है आपका एक हज़ार मीटर, ठीक है ना, एक हज़ार मीटर। एक किलोमीटर में कितने मीटर होता है? तो फोर्टी सिक्स का जो आंसर हो जाएगा एक हज़ार मीटर हो जाएगा। अगला है, गतिशील वस्तु का उदाहरण नहीं है। गतिशील वस्तु का उड़ती चिड़िया, चींटी की गति, घड़ी, घड़ी की सुई। तो गतिशील नहीं है कौन? घड़ी। फोर्टी सेवन का थर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बल्ब के आविष्कारक कौन है? तो ये थॉमस अल्वा एडिसन है। अगला क्वेश्चन है, हवा है, हवा बिजली का चालक, बिजली का कुचालक, कभी चालक कभी कुचालक, या फिर उपयुक्त में से सभी। हवा क्या है? हवा क्या है? फोर्टी नाइन का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा हवा बिजली का कुचालक होता है। अगला है, छाया दिखाई दे सकती है। तो छाया दिखाई दे सकती है दीवार पर, पर्दे पर, जमीन पर, उपयुक्त में से सभी जगह पे छाया दिखाई दे सकती है, सभी जगह पे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पारदर्शी पदार्थ कहलाता है। पारदर्शी पदार्थ लकड़ी, कागज, स्टील, कागज का टुकड़ा। तो पारदर्शी जो पदार्थ है वो उदाहरण है किसका?
पारदर्शी जो पदार्थ है ये फिफ्टी वन का हो जाएगा आपका फोर्थ। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु को देखने के लिए आवश्यक है, किसी वस्तु को देखने के लिए आवश्यक है प्रकाश, वस्तु या वस्तु से टकराव, आंखों तक पड़ने वाला किरण या सही सलामत आंख। तो पच बावन का हो जाएगा दो, ठीक है, दो। वस्तु और वस्तु से टकराव, टकराकर आंखों तक पड़ने वाली प्र, जो है प्रकाश संस्किरण, प्रकाश किरण है। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी टू का हो गया फिफ्टी थ्री, ठीक है ना, फिफ्टी थ्री फिफ्टी टू का। अच्छा, यहाँ पे अगर बात करें फिफ्टी टू का सभी हो जाएगा, सही सलामत आँख, प्रकाश, और ये भी आपका हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देख लेते हैं एक बार क्वेश्चन क्या पूछा था। क्वेश्चन पूछा था किसी वस्तु को देखने के लिए आवश्यक होता है, तो ये सभी हो जाएंगे, ठीक है ना, सभी हो जाएगा। प्रकाश भी, वस्तु और वस्तु से टकराकर आंखों तक पड़ने वाली प्रकाश भी, और सही सलामत आंख भी, ये सभी हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, जब किसी अपारदर्शी वस्तु को प्रकाश में रखते हैं तो वस्तु के दूसरी ओर प्रकाश नहीं जा पाता, वस्तु अपनी तरह की आक-, आकृति बनाते हैं, इसे क्या कहते हैं? प्रकाश, छाया, प्रतिछाया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो ये जो आकृति बनाती है खुद से, ये आपका छाया हो जाएगा, ठीक है ना, छाया। अगला क्वेश्चन है, बल्ब की कुंडली किस धातु की बनी होती है? तो ये टंगस्टन की बनी होती है बल्ब की कुंडली। अगला क्वेश्चन है, निम्न वस्तुओं में बिजली का चालक कौन है? बिजली का चालक लोहा, बिजली का चालक है, ठीक है, बिजली का चालक कौन है? लोहा। अगला क्वेश्चन है, चूना जल में फूंकने पर, ठीक है, चूना जल में फूंकने पर इसका दूधिया रंग में बदल जाना, बदलना किस गैस के कारण होता है? ऑक्सीजन के कारण, ठीक है ना, किसके कारण? ऑक्सीजन के कारण। फिफ्टी सिक्स का जो आंसर हो जाएगा ये होगा, एक मिनट, ये आपका कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है ना, पूछा है दूधिया रंग हो जाएगा, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जब डालेंगे तब होता है। अगला क्वेश्चन है, वायु एक क्या है? गैसों का मिश्रण है। और अगला क्वेश्चन है, पर्वतारोही उच्च ऊंचे पर्वतों पर चढ़ने पर समय कौन सा गैस सिलेंडर अपने साथ ले जाती हैं? तो ऑक्सीजन का गैस सिलेंडर अपने साथ ले जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, जो जीव पानी में रहते हैं वे श्वसन के लिए अपनी श्वसन के लिए पानी में घुलते घुली हुई किस गैस का उपयोग करते हैं? जो जीव पानी में रहते हैं वे श्वसन के लिए पानी में घुली हुई जो गैस है उपयुक्त करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या फिर आर्गन, ऑक्सीजन का। तो ऑक्सीजन का प्रयोग करते हैं। किसका? ऑक्सीजन का। फिफ्टी नाइन का जो आंसर हो जाएगा फोर्थ हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मोमबत्ती जलना, ठीक है ना, मोमबत्ती मोमबत्ती जलना क्या होगा? मोमबत्ती का जलना वायु में उपस्थित किस गैस के कारण होता है मोमबत्ती का जलना? तो ये कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के कारण होता है, ठीक है ना। मोमबत्ती का जलना क्या है? ऑक्सीजन का कारण है। अगला है, मनुष्य को श्वसन करने के लिए आवश्यक है जल, वायु, आर्गन या खुली जगह पे। तो मनुष्य को श्वसन करने के लिए आवश्यक क्या है? वायु। अगला क्वेश्चन है, मछलियाँ जल में घुली किस गैस का उपयोग सांस लेने के लिए करती हैं? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन या फिर मछ ऑक्सीजन का किसका प्रयोग करती हैं? तो ये ऑक्सीजन का प्रयोग करती हैं। कहाँ पर? जल में। अगला क्वेश्चन है, एक निश्चित समय में एक वस्तु जितनी दूरी तय करता है वह उस वस्तु की कहलाती है। चाल, गति या फिर दूरी मापन क्या कहलाती है? सिक्सटी थ्री का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका चाल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश स्रोत से पहले दर्पण पर पड़ने वाली किरण कहलाती है। आपतित किरण, परावर्तित किरण, सीधी रेखा, उल्टी रेखा। तो प्रकाश स्रोत से पहली दर्पण पर पड़ने वाली किरण रेखा कहलाती है, तो ये कहलाती है आपकी आपतित किरण, आपतित किरण। अगला क्वेश्चन है, सजीवों का मुख्य लक्षण नहीं है श्वसन, वृद्धि, प्रजनन या स्थिरता। तो सजीव स्थिर नहीं रह सकते, ठीक है ना। सिक्सटी सेवन का जो आंसर है क्या हो जाएगा? सिक्सटी सेवन नहीं रह सकते। अगला है, आजकल के ज़माने में दिशा का पता किया जाता है दिक्सूचक यंत्र द्वारा, दिक् चुंबकीय विसूचक या जीपीएस, ठीक है, जीपीएस या उपरोक्त में से एक से अधिक। आजकल के सामने ज़माने में दिशा का दिशा का पता किया जाता है कैसे? सिक्सटी एट का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका फोर्थ, उपयुक्त में से कोई सभी, यानी दिक्सूचक यंत्र के द्वारा भी, चुंबकीय द्वारा भी और जीपीएस के द्वारा भी। अगला क्वेश्चन है, हमें नमक कहाँ से प्राप्त होता है? हमें नमक पौधे से, जंतुओं से, मीठा जल से, समुद्र जल से। तो हमें नमक कहाँ से प्राप्त होता है? समुद्र के जल से। सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जब मिश्रण बहुत कम मात्रा में होता है तो अग्र तो अलग करने की कौन सी विधि बेहतर है? मिश्रण बहुत कम मात्रा में होता है तो।
तो सेवेंटी का जो आंसर हो जाएगा, सेवेंटी का सेवेंटी का कोमो ट्रॉफी हो जाएगा, कोमे ट्रॉफी। ये था आपका सेवेंटी जो है साइंस का क्वेश्चन। और पचास क्वेश्चन हमने पॉलिटी का कर लिया। अभी मैंने बोला था कि एक सौ पैंसठ क्वेश्चन है और इसको हम आज ही कंप्लीट करेंगे, लेकिन अभी नहीं हो सकता, इसे हम कल ख़त्म करेंगे, ठीक है ना। थोड़ा सा कुछ रीज़न है जिसकी वजह से मैं स्टॉप कर रही हूँ। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हमारे क्लास की। जितनी भी मैं क्लासेस लेके आती हूँ आप तक वो सारी नोटिफिकेशन पहुँचना चाहिए। इसके अलावा पीडीएफ चाहिए तो आप पीडीएफ टेलीग्राम से ले सकते हैं, वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा और उस लिंक से आप जाकर यही लोगो लगा होगा और वहाँ आप फॉलो कर सकते हैं और पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।